So hello friends, welcome है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल में। तो गाइज आपके सामने मूंग दिख रहा होगा, तो आखिर मूंग की कौन से डिश हम बताने जा रहे हैं। तो गाइज आपने दही बड़े तो खाए होंगे, तो आज हम उड़द के दही बड़े नहीं मूंग के दही बड़े बनाने सिखाएंगे। और आप अच्छी तरह से जानते हो कि मूंग जो है बहुत हेल्दी, बहुत हेल्दी होता है बच्चों के लिए, हम लोगों के लिए, क्योंकि उड़द जो होता है वो कभी-कभी हार्म भी करता है, जिनको ऑपरेशन, कोई किसी भी तरह की ऑपरेशन हुआ है या फिर बच्चों को भी हार्म करता है। तो हम mung ke dahibade बनाएंगे, किसी को हार्म भी नहीं करेगा और बहुत ही अच्छे से हम इसे खाएंगे, बहुत स्वादिष्ट लगेगा आपको। तो हमने ग्राइंड कर लिया है मूंग को अच्छी तरह से पतली पतली, और यहाँ पे हमने हाथों से उसे बहुत अच्छे से मिक्स किया है। तो हम कटोरी में पानी लेकर देखेंगे कि वो सतह पे बैठ रहा है या नहीं। अगर नहीं बैठ रहा तो समझिए कि आपका जो घोल है वो तैयार हो गया है मूंग का। अब हम इसे छान सकते हैं, तल सकते हैं कढ़ाई में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने इसमें कुछ-कुछ डाला है, तो क्या है वो, तो हल्की सी नमक और धनिया पत्ता। और अब हम इसे तलेंगे ताकि खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा और दिखने में भी बहुत ज़्यादा क्रंची और, अ, बहुत ही अट्रैक्टिव दिखता है, बहुत टेस्टी दिखता है कि देख के ही आपको लालच आ जाएगी, मुंह में पानी आ जाएगा। तो गाइज अब ये तय जो दही बड़े के जो पकौड़े होते हैं वो हम तल रहे हैं और तलने के बाद थोड़ी सी सुसुम पानी करके हम रख लेंगे एक बर्तन में और उसमें जो है इसे तल कर उसी में हम निकालेंगे ताकि ये थोड़ी सी फूल जाए, बहुत ही सॉफ्ट हो जाए। और फिर इसे हम, अगर आप चाहें तो दही में भी डाल सकते हैं, पर हम इसे पानी में इसलिए डालते हैं कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है। अगर आप चाहें तो इसे बिना फुलाए आप तुरंत ही इसे बनाकर खा सकते हैं, क्योंकि पानी में डालने से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है और टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा आता है। तो अब हम दही के जो ग्रे-, मतलब जो घोल है उसे तैयार कर लेंगे, जो ग्रेवी है जिसमें हम दही बड़े को डालने वाले हैं। तो दही बड़े को हम यहाँ पे नहीं डालेंगे, हम दही को बड़े में डालेंगे, ठीक है। तो पानी को अच्छे से निकाल लेंगे ताकि जब हम दही उस पर डाल, डालें तो पूरा दही का टेस्ट आए, पूरा दही का स्वाद आए, पानी का ना आए। तो अब हम इस पे पूरे अच्छे से पानी निकाल कर उसे अच्छी तरह निचोड़ कर हम एक प्लेट में सजा रहे हैं। तो यहाँ पे देखा आपने कि हमने जो दही तैयार किया था उसमें दही डाल दिया ऊपर से। अब हम ये मीठी चटनी, गुड़ की और इमली की मीठी चटनी और धनिया पत्ता और टमाटर की चटनी डालेंगे। और यहाँ पे थोड़ी सी स्वादानुसार जो है थोड़ी लाल मिर्च, हल्की सी, जितना कि हम पचा सकें, जितना कि हमें नुकसान ना करे, और थोड़ी सी धनिया पत्ता, इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं। तो देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत और लजीज दिख रहा है।